तो स्वागत है आप सभी का gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के उर्दू का Objective क्वेश्चन करने वाले हैं और मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ टेंथ क्लास के उर्दू के Objective क्वेश्चन का आज डे टू है, यानी कि दूसरा दिन या फिर आप पार्ट टू कह सकते हैं। हर रोज़ हम लोग हंड्रेड Objective क्वेश्चन कर रहे हैं और सिर्फ तीन दिनों के अंदर पूरा Objective क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, यानी कि ख़त्म कर देंगे। टोटल तीन सौ Objective क्वेश्चन। पहला दिन यानी कि डे वन में हम लोग हंड्रेड Objective क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम लोग हंड्रेड यानी कि सौ Objective क्वेश्चन करेंगे तो दो सौ कंप्लीट हो जाएगा और फिर सिर्फ एक दिन बचेगा, यानी कि कल कल भी हम लोग हंड्रेड Objective क्वेश्चन करके टोटल तीन सौ Objective क्वेश्चन ख़त्म कर देंगे। और मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि आप लोगों के एग्ज़ाम में, board exam में जो भी क्वेश्चन पूछेगा इसी तीन सौ Objective क्वेश्चन में से पूछेगा, क्योंकि ये तीन सौ Objective क्वेश्चन थर्टी एट चैप्टर यानी कि आप लोग के टेंथ क्लास के उर्दू के बुक में टोटल थर्टी एट चैप्टर है। थर्टी एट चैप्टर को मिलाकर पूरा निचोड़ निकाल कर ये तैयार किया गया तीन सौ Objective क्वेश्चन है। मतलब कि जो भी Objective क्वेश्चन आप लोगों के board exam में पूछेगा ना, इन्हीं तीन सौ Objective क्वेश्चन में से पूछेगा। और इसीलिए मैं हर रोज़ हंड्रेड Objective क्वेश्चन करा रही हूँ और सिर्फ तीन दिनों में हम लोग पूरा Objective क्वेश्चन ख़त्म कर रहे हैं, ठीक है ना। ये ध्यान में ज़रूर रखिएगा। और जो भी मैं Objective क्वेश्चन कराती हूँ उसी में से board exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये तो आप लोगों को खैर पता ही होगा। अगर आप gyapan Academy से जुड़े हुए हैं और जितना भी मैं आप लोगों को Objective सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही हूँ और जो भी पढ़ा रही हूँ ना, इससे आप लोगों का 95 प्लस तो ज़रूर आएगा उर्दू में, ये ध्यान रखना है। बस मैं आप लोगों को जितना भी Objective सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने वाली हूँ और अभी करा भी रही हूँ, और उसके साथ जो भी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ उसको एकदम लगन के साथ पढ़ना है, उस पर हंड्रेड परसेंट खरा उतरना है। मैं जो बोलती हूँ उसको हंड्रेड परसेंट करना है और एक भी Objective क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है। जितना भी Objective क्वेश्चन करा रही हूँ, आज दूसरा दिन है, हर एक Objective क्वेश्चन को आप लोगों को अटेंड करना है, हर एक वीडियो को देखना है, एक भी वीडियो मिस नहीं करना है, तब जाकर आप लोगों का उर्दू में 95 प्लस आने वाला है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और I hope आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिए होंगे। अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट लाइक कर दिए और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। आप लोग के रिश्तेदार में जितने भी लोग हैं, ठीक है, आपके भाई बहन हो गए, छोटे बड़े भाई बहन, या फिर आप लोग के दोस्त हो गए, जिस जितने भी टेंथ क्लास की प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट है उनके पास जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे और हो सके तो स्टेटस ज़रूर लगा दीजिएगा। आप लोग के कांटेक्ट में जितने भी लोग हैं चाहो तो आप शेयर कर दे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और हाँ, आप लोगों का ये बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि हम लोग पीडीएफ कैसे लें।
जैसे ही मतलब हंड्रेड Objective क्वेश्चन मैं आप लोगों को कराती हूँ, उसका पीडीएफ अपलोड कर दिया जाता है। अब पीडीएफ आप लोगों को कहाँ से डाउनलोड करना है वो भी बिल्कुल फ्री, जो आप लोगों को पहले पीडीएफ खरीदना पड़ता था पैसे देकर, अब आप लोगों को ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं फ्री पीडीएफ दे रही हूँ। ठीक है, कहाँ से डाउनलोड करना है ये मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ। आप लोग दो जगह से डाउनलोड कर कर सकते हैं, दो रास्ते आप लोगों के पास। एक टेलीग्राम से जुड़कर, ठीक है, टेलीग्राम चैनल का नाम है Gyapan Academy official, Gyapan Academy official, और एक व्हाट्सएप चैनल से जुड़कर आप लोग ले सकते हैं। व्हाट्सएप चैनल का नाम है क्या, वो सिर्फ gyapan Academy, सिर्फ gyapan Academy. तो ये दो रास्ते हैं। अगर आप टेलीग्राम चलाते हैं तो टेलीग्राम चैनल से जुड़कर उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और तब आप लोग जुड़ जाएंगे gyapan Academy tele gyapan Academy official Telegram channel से। नहीं तो अगर आप टेलीग्राम नहीं चलाते हैं तो व्हाट्सएप चैनल से जुड़ जुड़ जाइए जिसका नाम है gyapan Academy. और टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल दोनों चैनल का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ, आप लोगों को जाकर कहीं ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, बस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर क्लिक क्लिक कीजिए और उसके बाद से दोनों चैनल का लिंक डाला हुआ है। अगर आप टेलीग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम वाले लिंक पर क्लिक कर लें, व्हाट्सएप चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो व्हाट्सएप चैनल वाले लिंक पर क्लिक कर लें और बस फॉलो कर लें, सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ठीक है। और उसके बाद से आप चैनल से जुड़ जाएंगे और वहीं पर पीडीएफ फ्री में अपलोड किया जाता है, तो आप लोग आसानी से जुड़ कर ले सकते हैं। सोचिए, एकदम फ्री पीडीएफ दिया जा रहा है, एकदम फ्री पीडीएफ, एक पैसा भी नहीं लग रहा है, मैं एकदम फ्री पीडीएफ कर दी हूँ। और इस बात पर अगर आप लोग शेयर ना करें, लाइक ना करें तो ये बहुत गलत बात है ना। दुख भी होता है कि मैं आप लोगों के लिए इतना एफर्ट कर रही हूँ, हर एक चीज़ फ्री कर दी हूँ, ठीक है ना, और आप एक लाइक नहीं कर रहे हैं और शेयर भी नहीं कर रहे हैं, तो ये बहुत गलत बात है। आप लोग फटाफट शेयर कर दें और लाइक कर दें, अभी तक लाइक नहीं किए तो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और देखिए, सबसे पहला सवाल आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर आ चुका है और ध्यान में रखिएगा ये Objective क्वेश्चन है, लेकिन मैं Objective क्वेश्चन में जो चार ऑप्शन होता है ना, उसमें से तीन जो गलत ऑप्शन होता है, गलत उत्तर, उसको हटा दी हूँ और जो सही ऑप्शन है सिर्फ उसी को मैं यहाँ पर लिखी हूँ। एक से अस्सी क्वेश्चन तक आप लोगों का इसी तरह मिलेगा, डायरेक्ट आंसर लिखा हुआ है, लेकिन इक्यासी से फिर से चार ऑप्शन आप लोगों को मिलना शुरू हो जाएगा इक्यासी नंबर क्वेश्चन से। तो चलिए देखिए, सबसे पहला सवाल है कि शबनम कमाली कब पैदा हुए, तो इनकी पैदाइश हुई थी बाईस जुलाई उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शबनम कमाली का असल नाम क्या है, तो इनका रियल नेम है मुस्तफ़ा रज़ा, ठीक है। जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को मुस्तफ़ा रज़ा दिखाई दे उसको टिक कर देना है। ध्यान रहे ये जो सही ऑप्शन है बस मैं उसी को डायरेक्ट लिख दी हूँ, जो चार ऑप्शन होता है ना उसमें से तीन ऑप्शन हटा दी हूँ, जो सही ऑप्शन है वो डायरेक्ट लिख दी हूँ। अब इस ऑप्शन आप लोग को जिस भी, अब ये जो सही उत्तर है आप लोग को जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है, ध्यान में रखिएगा ये। आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल है कि शबनम कमाली की पैदाइश कहाँ हुई, तो ऑप्शन जिस ऑप्शन में आप लोग को सीतामढ़ी दिखाई दे उसको टिक कर देना है। सीतामढ़ी में शबनम कमाली की पैदाइश हुई थी। क्वेश्चन नंबर फोर की कायनात की तख्लीक किसने की? तो खुदा ने की है। पाँच नंबर सवाल की शबनम कमाली का तखल्लुस क्या है? तो इनका तखल्लुस जो है ना शबनम है। ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग जाकर सबसे पहले चैप्टर पढ़ लें, ठीक है ना। हर एक चैप्टर को पढ़े रहेंगे तो हर एक क्वेश्चन का आंसर देना आप लोगों के लिए एकदम आसान बन जाएगा। तो चैप्टर ज़रूर पढ़ें। लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ, प्लेलिस्ट के लिंक पर क्लिक करेंगे प्रत्येक वीडियो प्रत्येक चैप्टर का आप लोग को मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की शबनम कमाली का ताल्लुक किस रियासत से है? तो बिहार से है। सात नंबर सवाल, देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया है, ये जो है ना शबनम कमाली का ताल्लुक किस रियासत से, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। और यहाँ तक कि ये भी क्वेश्चन पूछा है शबनम कमाली का तखल्लुस क्या है, ठीक है। और एक और क्वेश्चन बता देना चाहती हूँ, ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि शबनम कमाली का असल नाम क्या है, तो मुस्तफ़ा रज़ा। जो जो क्वेश्चन पूछा गया है वो मैं आप लोगों को बताते भी चल रही हूँ। सातवां सवाल कि सुहैल अज़ीमाबादी के बचपन का नाम क्या था? सैयद मुजीबुर रहमान आप लोगों को पता है, और ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है, इस पर भी स्टार मार्क लगा दीजिए। आठ नंबर सवाल है कि सुहैल अज़ाम सुहैल अज़ीमाबादी का तखल्लुस क्या था? तो सुहैल था। जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को सुहैल दिखाई दे उसको टिक कर देना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि सुहैल अज़ीमाबादी कहाँ पैदा हुए? तो इनकी पैदाइश पटना में हुई थी। जिस भी ऑप्शन में आप लोग को पटना दिखाई देगा वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। दस नंबर सवाल है कि सुहैल अज़ीमाबादी के पहले अफसानवी मजमूए यानी कि पहले कहानी का किताब का नाम क्या था? तो उनके पहले कहानी का किताब का नाम था चार चेहरे। फटाफट आगे बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि सुहैल अज़ीमाबादी की पैदाइश कब हुई? तो उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में हुई थी। बारह नंबर सवाल कि सुहैल साहब की का आबाई वतन क्या था? तो उनका आबाई वतन पटना था। तेरह नंबर सवाल है कि सुहैल अज़ीमाबादी की इब्तदाई तालीम किस मदरसे में हुई थी? तो इनकी इब्तदाई तालीम यानी कि शुरुआती शिक्षा किसी मदरसे में नहीं हुई थी, बल्कि एक मुअल्लिम की सरपरस्ती में हुई थी। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोग को मुअल्लिम दिखाई दे उसको टिक कर देना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि कितने साल की उम्र में सुहैल अज़ीमाबादी की वालिदा का यानी कि माँ का इंतकाल हो गया? तो एक साल के थे तो उनकी वालिदा यानी कि माँ का इंतकाल हो गया था। पंद्रह नंबर सवाल कि सुहैल अज़ीमाबादी कहाँ मुलाजमत किए? तो ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन में जो है ना सुहैल अज़ीमाबादी मुलाजमत यानी कि नौकरी किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुहैल अज़ीमाबादी का पहला मजमुआ चार चेहरे कब शाये हुआ था? तो उनका जो पहला किताब है चार चेहरे वो आज़ादी के बाद शाये हुआ था यानी कि प्रकाशित हुआ था। सत्रह नंबर सवाल कि सुहैल अज़ीमाबादी के एक नावल का नाम क्या है? तो इनके एक नावल का नाम बता दिया गया है यहाँ पर, बेजड़ के पौधे। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन कि सुहैल अज़ीमाबादी के अफसानवी मजमुए की तादाद कितनी है, यानी कि इन इन्होंने कितने अफसाना यानी कि कहानी का किताब लिखा है? तो एक सौ पच्चीस याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। उन्नीस नंबर सवाल की सुहैल साहब का इंतकाल कब हुआ? तो उन्नीस सौ अस्सी में इनका इंतकाल हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुहैल अज़ीमाबादी किस अखबार का इजरा किए थे? तो साथी नाम के अखबार का इन्होंने इजरा किया था, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं इक्कीस नंबर सवाल कि फ़रार किसका अफसाना है? तो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का अफसाना है, ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है।
बाईस नंबर सवाल है कि अफसाना फ़रार का मरकज़ी किरदार यानी कि मेन कैरेक्टर कौन है? तो मेन कैरेक्टर रहता है महमूद, ठीक है। तेईस नंबर सवाल है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कब हुई? तो दस जुलाई उन्नीस सौ दस को हुई थी। चौबीस नंबर सवाल की डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश किस शहर में हुई? तो पटना शहर में हुई थी। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि मोहसिन साहब के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था? तो सैयद मोहम्मद रशीद था। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। छब्बीस नंबर सवाल कि सैयद मोहम्मद मोहसिन के प्रोफेसर कौन थे? अच्छा, यहाँ पर क्वेश्चन ये नहीं पूछा जा रहा है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सैयद मोहम्मद मोहसिन जो है ना किसके प्रोफेसर थे? तो याद रखिएगा नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी के ये प्रोफेसर थे। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, ये भी इम्पॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। जब मैं बोल देती हूँ ना कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मतलब कि इंपॉर्टेंट है, उसको उसी वक्त आप लोग अपने माइंड में स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा, क्योंकि अगर मोबाइल में स्क्रीनशॉट लेंगे देन मोबाइल में ही रखा रह जाएगा। तो आप लोग अपने माइंड में स्क्रीनशॉट ले लें, यानी कि इसको याद कर लें अभी के अभी तुरंत, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का इंतकाल कब हुआ? तो दो हज़ार दो ईस्वी में हुआ था। अट्ठाईस नंबर सवाल है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस मौजू पर महारत रखते थे? तो वो नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी पर महारत हासिल थी डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन को। नफ्सियाती ज़ाविये के मुसन्निफ़ का नाम क्या है? तो सैयद मोहम्मद मोहसिन। नफ्सियाती ज़ाविये जो है ना, इसको किसने लिखा है? सैयद मोहम्मद मोहसिन ने लिखा है। जिस भी ऑप्शन में आप लोग को दिखाई दे उस ऑप्शन को आप लोग को सही टिक कर देना है। तीस नंबर सवाल है कि मोहम्मद मोहसिन की कफसानवी मजमुआ, देखिए कफसानवी लिख दिया गया है, यहाँ पर अफसानवी रहेगा, ठीक है, अफसानवी। सैयद मोहम्मद मोहसिन की अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी की किताब का नाम क्या है? तो उसका नाम है अनोखी मुस्कुराहट। इकतीस नंबर सवाल कि सैयद मोहम्मद मोहसिन की एक शेरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी की किताब का नाम क्या है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ज़ख्म के फूल, ठीक है, ज़ख्म के फूल। बत्तीस नंबर सवाल कि किस साल मोहम्मद मोहसिन अपने अहलिया के साथ हज का फ़रीज़ा अदा किए थे? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में जो है ना सैयद मोहम्मद मोहसिन अपनी अहलिया के साथ हज का फ़र्ज़ अदा किए। तैंतीस नंबर सवाल है कि मोहम्मद मोहसिन का इंतकाल कहाँ हुआ? तो दिल्ली में हुआ था। जिस भी ऑप्शन में आप लोग को दिल्ली दिखाई दे उसको टिक कर देना है, ठीक है। चौंतीस नंबर सवाल की मोहम्मद मोहसिन कित, के कितने औलाद थे? तो तीन बेटे और चार बेटियां थी। हालांकि ये क्वेश्चन पूछा नहीं गया है लेकिन पूछा जा सकता है। महमूद आगे चलकर क्या बन गया? तो वो डिप्टी कलेक्टर बन जाता है आगे चलकर। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को डिप्टी कलेक्टर दिखाई दे उसको टिक कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की कमर जहाँ की तारीख़ पैदाइश क्या है? तो उन्नीस सौ इक्यावन में इनकी इन, उनकी पैदाइश हुई थी, तो उन्नीस सौ इक्यावन क्या हो गया, तारीख पैदाइश हो गया। सैंतीस नंबर सवाल की कमर जहाँ का ताल्लुक सूबा बिहार के किस ज़िले से है? तो समस्तीपुर ज़िला से है। अट्ठाईस अड़तीस नंबर सवाल है कि कमर जहाँ के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या है? तो सैयद अताउल हक। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है कि कमर जहाँ का ताल्लुक किस यूनिवर्सिटी से है? तो भागलपुर यूनिवर्सिटी। जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको सही टिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस कि पटना यूनिवर्सिटी से कमर जहाँ ने किस सब्जेक्ट में एमए और पीएचडी किया था? तो उर्दू सब्जेक्ट से।
कटी हुई शाख किसका अफसाना है? तो ये आप लोगों को पता है, क से कटी हुई, क से कमर जहाँ, ठीक है। कटी हुई शाख जो है ना, ये अफसाना है कमर जहाँ की। नेक्स्ट क्वेश्चन, कमर जहाँ का पहला अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी की किताब का नाम क्या है? तो जुनून वफ़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कमर जहाँ किस यूनिवर्सिटी में उस्ताद थे? तो भागलपुर यूनिवर्सिटी। कमर जहाँ किस यूनिवर्सिटी में उस्ताद थी, यानी कि एक खातून औरत थी, तो भागलपुर यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निगार अजीम का असल नाम क्या है? तो मलिका महर निगार। ठीक, पैंतालीस नंबर सवाल की निगार अजीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है, यानी कि आप लोगों के बुक में है? ऑप्शन, जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को दिखाई दे आशियाना, उसको सही टिक कर देना है। निगार अजीम का अफसाना का नाम क्या है? आशियाना। जुनून जुनून वफा की इशाअत कब हुई, यानी कि इसको कब प्रकाशित किया गया? तो उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। और ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि जुनून वफा को किस महानामा के ज़रिए प्रकाशित किया गया था? तो महामाना महानामा यानी कि मंथली मैगजीन का नाम था सुबह नौ। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन कि कमर जहाँ के एक अफसानवी मजमुआ का नाम बताइए। तो जवाब में क्या है? चारागर, यानी कि इनकी एक कहानी की किताब का नाम क्या है? चारागर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट की निगार अजीम ने किस मजमून में एमए किया? तो उन्होंने उर्दू और फ़ारसी में एमए किया था। तो जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को उर्दू और फ़ारसी दिखाई दे उसको टिक कर देना है। ये मैं आप लोगों को वन लाइनर इसलिए करा रही हूँ, डायरेक्ट आंसर मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ ताकि आप लोगों को याद रहे। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है सारा क्वेश्चन, भले ही ऑप्शन नहीं है, मैं तीनों ऑप्शन हटा दी हूँ, जो सही आंसर है वो बता रही हूँ, लेकिन ये हर एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। सही आंसर आप लोग याद कर ले और बस चार ऑप्शन दिखेंगे तो आप लोगों को जो सही आंसर है वही दिखेगा कि हाँ यही सही आंसर है। ठीक है, और उसको धीरे से टिक कर दीजिएगा। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि कमर जहाँ ने अपनी तदरीसी कैरियर का आगाज़ कहाँ से किया? तो ये अपने तदरीसी कैरियर का आगाज़ इनकी शुरुआत किए थे, की थी सुंदरवती महिला कॉलेज, क्योंकि ये खातून थी, सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर से। पचास नंबर सवाल की निगार अजीम से किस कॉलेज से पीएचडी की डिग्री हासिल की? तो जामिया मिल्लिया इस्लामिया कॉलेज से जो है ना निगार अजीम पीएचडी की डिग्री हासिल की थी। ठीक है, पचास क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दिए और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दिए। ठीक है, आते हैं हम लोग इक्यावन नंबर क्वेश्चन पर कि निगार अजीम का मजमुआ गहन कब शाये हुआ है, यानी कि कब प्रकाशित हुआ? तो उन्नीस सौ निन्यानवे में प्रकाशित हुआ था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा हुआ है। निगार अजीम का अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना है? तो नफ्सियाती यानी कि साइकोलॉजिकल कहानी है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है। ठीक है, तिरपन नंबर सवाल है कि निगार अजीम के सफ़रनामा का क्या नाम है? जवाब में है गर्द आवारगी। ठीक है, चौवन नंबर सवाल की निगार अजीम के पहले अफसाना का नाम क्या है?
तो जिस भी ऑप्शन में आप लोग को अक्स दिखाई दे उसको टिक कर देना है, जो कि उन्नीस सौ नब्बे में प्रकाशित हुआ था। पचपन नंबर सवाल है कि ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है? तो ये एक संगीन यानी कि सीरियस मसला है। छप्पन नंबर सवाल है कि क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? तो 2007 ईस्वी में हुई थी। संतावन, देखिए ये भी क्वेश्चन मैं आप लोग को बता देती हूँ, ये भी आप लोगों के एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है। कार्बन डाइऑक्साइड किस गैस में, कार्बन डाइऑक्साइड गैस में कितना इजाफा हुआ है? तो इकतीस प्रतिशत, इकतीस परसेंट का इजाफा हुआ है कार्बन डाइऑक्साइड गैस में। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, 58 नंबर क्वेश्चन है कि ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले 100 वर्षों में कितना बढ़ गया है, यानी कि पिछले 100 सालों में ज़मीन का टेम्परेचर कितना बढ़ गया है? तो 0.75 degree Celsius. Question number 59 कि मीथेन गैस में कितना इजाफा हुआ है? तो मीथेन गैस में एक सौ उनचास प्रतिशत का इजाफा यानी कि बढ़ंती हुई है। साठ नंबर क्वेश्चन की बाल विज्ञान कांग्रेस, यहाँ पर गलती से टाइप हो गया है, रहेगा बाल विज्ञान कांग्रेस, ठीक है। बाल विज्ञान कांग्रेस 2007 ईस्वी में हिंदुस्तान के किस शहर में मुनाकद हुआ था? तो उसको दीमापुर में मुनाकद किया गया था। जिस भी देखिए ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है, इस पर भी आप लोग स्टार मार्क लगा लीजिए। दीमापुर में मुनाकद किया गया था बाल विज्ञान कांग्रेस। नेक्स्ट क्वेश्चन कि मीथेन गैस की पैदावार है धान के खेत, मीथेन गैस धान के खेत से ही निकलती है। अमेरिका के साबिक नायब सदर कौन थे? तो एलगोरे थे। बाल विज्ञान कांग्रेस के क्या मौज़ूआत थे? तो पॉल्यूशन और ग्लोबल वार्मिंग, यानी कि बाल विज्ञान कांग्रेस की जो कॉन्फ्रेंस दीमापुर में हुई थी तो इसका मौजू क्या था, टॉपिक क्या था, किस लिए ये कॉन्फ्रेंस रखा गया था? तो इसके दो ही मौजू थे, एक था पॉल्यूशन और दूसरा था ग्लोबल वार्मिंग। क्वेश्चन नंबर 64 है कि बाल विज्ञान कांग्रेस के पाँच दिनों के कॉन्फ्रेंस में कितने तलबा व तलबात को शिरकत करने का मौका दिया गया? तो पाँच सौ छप्पन छात्र और छात्राओं को शामिल होने का मौका दिया गया था। पैंसठ नंबर सवाल है कि बाल विज्ञान कांग्रेस में कितने असातिज़ा यानी कि टीचर हिस्सा लिए थे? तो एक हज़ार एक सौ पैंसठ टीचर हिस्सा लिए थे। छियासठ नंबर क्वेश्चन की सर सैयद के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था? तो मीर मुतक्की था, ठीक है। हालांकि ऑप्शन में मीर तकी भी देता है, मीर तकी, तो आप लोग कंफ्यूज नहीं होना हो जाइएगा, मीर तकी नहीं होगा, मीर मुतक्की होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 67 कि सर सैयद का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है? तो हमारे निसाब में जो शामिल है उसका नाम है रया, ठीक है। 68 नंबर क्वेश्चन कि कमर जहाँ का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? तो कटी हुई शाख। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर सैयद अहमद खां की पैदाइश कब हुई? तो 1817 में हुई थी। जिस भी ऑप्शन में आप लोग को दिखाई दे उसको टिक कर देना है। सत्तर नंबर सवाल है कि सर सैयद के वालिदा यानी कि माँ का नाम क्या था? तो अजीज़ुन निसा बेगम नाम था। इकहत्तर नंबर सवाल है कि सर सैयद ने अलीगढ़ में कौन सा अदारा कायम किया? तो मुस्लिम यूनिवर्सिटी इन्होंने कायम किया था। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कब कायम हुआ था? तो ये अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में कायम हुआ था।
सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का पूरा नाम क्या है? तो इनका इस यूनिवर्सिटी का पूरा नाम था मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, ठीक है। पूरा नाम नहीं, पुराना नाम, सॉरी पुराना नाम। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का पुराना नाम क्या था? Mohammedan Anglo Oriental College. Question number seventy four की आसारिल सनादीद किसकी तसनीफ़ है? ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। ये सर सैयद अहमद ख़ां का क्रिएशन है, यानी कि सर सैयद अहमद ख़ां की तसनीफ़ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव कि सर सैयद अहमद ख़ां को सर का खिताब कब मिला? तो अठारह सौ अठहत्तर में मिला था। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स की इंग्लिस्तान से वापस आकर सर सैयद ने कौन सा रिजा कौन सा रिसाला जारी किया, कौन सा पत्रिका जारी किया था? तो तहज़ीबुल अखलाक, ठीक है, तहज़ीबुल अखलाक जो है ना, इन्होंने ये पत्रिका जारी किया था। सतहत्तर नंबर सवाल है कि अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है? तो वह है डॉक्टर अब्दुल मुगनी, ठीक है। ये एक मजमून है अदब की पहचान, और इसके मजमून निगार कौन है? डॉक्टर अब्दुल मुगनी। अठहत्तर नंबर सवाल की अट्ठारह सौ बासठ में सर सैयद ने गाज़ीपुर में कौन सी सोसाइटी बनाई? तो साइंटिफिक सोसाइटी बनाई थी। जिस भी ऑप्शन में आप लोग को दिखाई दे रहा है उसको धीरे से टिक करना है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है कि अदब की पहचान किस तरह का मजमून है? तो वो एक तनकीदी मजमून है, ठीक है। अब्दुल मुगनी कब पैदा हुए? तो उन्होंने उन्नीस सौ चौंतीस, यानी कि उनकी पैदाइश जो हुई थी अब्दुल मुगनी की, वो उन्नीस सौ चौंतीस में पैदाइश हुई थी। तो उन्नीस सौ चौंतीस इज़ द करेक्ट आंसर. जिस भी ऑप्शन में आप लोग को दिखाई दे धीरे से टिक करना है। इक्यासी नंबर सवाल है। अब देखिए यहाँ से आप लोग को ऑप्शन मिलना स्टार्ट हो चुका है। अब आप लोग खुद से आंसर बताइए और फिर मैं आप लोग को बताऊंगी और फिर आप लोग मिलाइएगा कि आप लोग सही बताए कि नहीं। इक्यासी नंबर सवाल क्या है कि अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है? ऑप्शन ए में है कलीमुद्दीन अहमद, बी में है अब्दुल मुगनी, सी में है अख्तर सी में है अख्तर रोनवी और डी में है सर सैयद अहमद खां। बताइए अदब की पहचान के मजमून निगार कौन है। अब आप लोग को चार ऑप्शन मिल रहा है, अब आप लोग खुद से आंसर बताइए और फिर मैं आप लोगों को सही आंसर बताती हूँ। तो मिलाइए आपका सही आंसर क्या है, मतलब आप लोगों ने सही आंसर बताया कि नहीं। तो यहाँ पर इक्यासी नंबर सवाल का सही आंसर हो जाएगा option number B, doctor Abdul Mughni अदब के पहचान के मजमून इस मजमून के मजमून निगार है। तो option number B is the correct answer. I hope आप लोगों ने बी लगाया होगा। आगे बढ़ते हैं, बयासी नंबर क्वेश्चन है कि इनमें अब्दुल मुगनी की किताब कौन सी है। ऑप्शन ए में है खुशबू, बी में है आब हयात, सी में है जादू एतदाल और डी में है उर्दू तनकीद पर एक नज़र। और इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जादू एतदाल। Option number C is the correct answer. Next question on the screen है कि अब्दुल मुगनी के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था। ऑप्शन ए में है अब्दुल गफूर, सी में है, बी में है अब्दुल शकूर, सी में अब्दुल रऊफ़ और डी में अब्दुल वदूद। याद रखना है इसका सही जवाब option number C Abdul Rauf होगा। अब्दुल मुगनी अब्दुल मुगनी के वालिद यानी कि पिताजी का नाम था Abdul Rauf. Option number C is the correct answer. चौरासी नंबर सवाल कि अब्दुल मुगनी ने किस मदरसा में तालीम हासिल किया। ऑप्शन ए में है मदरसा शमसुल हुदा, बी में है मदरसा इमदादिया, सी में है मदरसा सुलेमानिया और डी में है मदरसा नदवतुल उलमा।
मतलब मदरसा नदु, मदरसा अनवारुल उलूम, अच्छा सॉरी मद, मदरसा अनवारुल उलूम ऑप्शन नंबर डी में है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मदरसा Shamsul Huda. Option number A is the correct answer. पचासी नंबर सवाल कि अब्दुल मुगनी का इंतकाल कब हुआ? और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2006। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भीमराव अंबेडकर की वालिदा यानी कि माँ का नाम क्या था? ऑप्शन ए में है भीमबाई, बी में है पुतली बाई, सी में है रामाबाई और डी में है लक्ष्मीबाई। तो भीमराव अंबेडकर की वालिदा यानी कि माँ का जो नाम था वो नाम था Bhimbai. Option number A is the correct answer. ये तो बहुत ज़्यादा आसान सवाल है। क्वेश्चन नंबर 87 देखिए कि भीमराव अंबेडकर की पैदाइश कब हुई? आप लोगों को पता है कि उनकी पैदाइश हुई थी अठारह सौ इक्यानवे। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। अट्ठासी नंबर सवाल है कि भीमराव अंबेडकर के वालिद फ़ौज के किस ओहदे से रिटायर हुए थे, फ़ौज के किस पोस्ट से रिटायर हुए थे? तो वो एक सूबेदार के पोस्ट से रिटायर हुए थे, यानी कि option number A is the correct answer. 89 number सवाल कि भीमराव की शादी किससे हुई? तो भीमराव की शादी जो हुई थी वो सॉरी रामाबाई से हुई थी। Option number C is the correct answer, C Ramabai. 90 यानी कि 90 नंबर सवाल है कि भीमराव अंबेडकर आज़ाद हिंदुस्तान में किस ओहदे पर फायज़ हुए? तो आज़ाद हिंदुस्तान में यानी कि जब हिंदुस्तान को आज़ादी मिल गई तो स्वतंत्र भारत में जो भीमराव अंबेडकर है ना वो वज़ीर कानून के ओहदे पर फायज़ हुए, यानी कि option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। इक्यानवे नंबर सवाल कि भीमराव अंबेडकर का इंतकाल कब हुआ? तो इनका इंतकाल हो गया था उन्नीस सौ छप्पन। Option number B will be the correct answer. बानवे नंबर सवाल कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने अपनी मुलाजमत का आगाज़ किस कॉलेज से किया? ऑप्शन ए में है बी एन कॉलेज, बी में है पटना कॉलेज, सी में है फ्लोरेंस कॉलेज और डी में है कोई नहीं। और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, option B is the correct answer. Patna college से ये अपनी मुलाजमत यानी कि नौकरी का आगाज़ किए थे। डॉक्टर अब्दुल मुगनी कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन ए में फैज़ाबाद, बी में औरंगाबाद, सी में है मुजफ्फरपुर, डी में है लाहौर। तो डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है ये पैदा हुए थे, जी हाँ, option number B is the correct answer, Aurangabad. बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का। मुझे पता है कि आप सभी लोग बी ही लगा रहे होंगे, औरंगाबाद। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 94 कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी की तालीम कहाँ तक है? ऑप्शन ए में है आठवीं दर्जे तक, बी में है मैट्रिक, सी में है इंटर और डी में है आलिम। तो डॉक्टर अब्दुल अब्दुल मुगनी की तालीम जो है ना वो है आलिम तक। Option number D is the correct answer. जिन लोगों ने भी ऑप्शन नंबर डी लगाया होगा बिल्कुल सही जवाब है। पंचानवे नंबर सवाल कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी किसको नज़र की मुलाजमत से सबकदोश, एक मिनट रुक जाए, डॉक्टर अब्दुल मुगनी किसको नज़र की मुलाजमत से सबकदोश हुए? यहाँ पर थोड़ा सा गलत टाइप हो गया है।
क्वेश्चन यहाँ पर सिर्फ इतना पूछा जा रहा है कि डॉक्टर अब्दुल मुगनी किस ओहदे से सबकदोश हुए थे, ठीक है, किस सॉरी ओहदे से नहीं, किस कॉलेज से, यहाँ पर नज़र गलती से टाइप हो गया है। डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है ना किस कॉलेज से सबकदोश हुए थे? ऑप्शन ए में है बी एन कॉलेज, बी में है पटना कॉलेज, सी में है फ्लोरेंस कॉलेज और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो पंचानवे का option number A is the correct answer, B N college, ठीक है। छियानवे नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में कौन अब्दुल मुगनी की किताब नहीं है? ऑप्शन ए में है जादू एतदाल, बी में है नुक्ता नज़र, सी में है तश्कील जदीद और डी में है गर्द आवारगी। बहुत ही आसान सवाल है ये और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गर्द आवारगी। Option number D is the correct answer. Next question on the screen है क्वेश्चन नंबर 97 की भीमराव अंबेडकर की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है मियो छावनी, बी में है तरेगना, सी में है महू सेंट्रल इंडिया और डी में है खगोल। बताइए इतना आसान सवाल इस दुनिया में हो सकता है? बहुत ही ज़्यादा आसान सवाल है और इसका सही जवाब हो जाएगा option number C Mhow central India में भीमराव अंबेडकर की पैदाइश हुई थी। 98 नंबर क्वेश्चन है कि भीमराव के वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था? ध्यान से पढ़ लीजिएगा। उनके पिताजी का नाम था रामजी मालोजी सकपाल। देखिए तो किस भी किस ऑप्शन में दिखाई दे रहा है? ऑप्शन ए में है रामजी मालोजी सत्यपाल, ये नहीं होगा। ऑप्शन बी में क्या है? रामजी मालोजी सकपाल, जी हाँ, option number B is the correct answer. Option number B हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। रामजी मालोजी सकपाल भीमराव के पिताजी का नाम था। 99 नंबर सवाल है कि भीमराव को सभी लोग बचपन में क्या कहकर पुकारते थे? तो उनको सभी लोग भीमा कहकर पुकारते थे। Option number B is the correct answer. जिन लोगों ने भी ऑप्शन नंबर बी लगाया होगा बिल्कुल सही जवाब है और ये तो बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन था। अब देखिए इस लाइव क्लास का ये लास्ट सवाल है और आप लोग इसका सही जवाब दीजिएगा। सवाल क्या है कि भीमराव के दादा कहाँ के रहने वाले थे? ऑप्शन ए में है सितारा, बी में है सेंट्रल इंडिया और सी में है अम्बावाड़े। बताइए भीमराव के दादा कहाँ के रहने वाले थे? बहुत आसान सवाल है, ये लास्ट क्वेश्चन है, आप लोग खुद से बताइए। और इसका सही जवाब अब मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। इसका सही जो जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी अम्बावाड़े। भीमराव के दादाजी जो है ना वो अम्बावाड़े के रहने वाले थे। फाइनली यहाँ पर हो जाता है hundred objective question complete. Total hundred objective question आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर लिए। और बस अब कल जो है लास्ट दिन होगा, तीसरा दिन, जो कि हम लोग हंड्रेड Objective क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे और फिर तीन सौ Objective क्वेश्चन ख़त्म हो जाएगा। तो आप यूँ कह सकते हैं कि दो सौ Objective क्वेश्चन तो हम लोग कर ही लिए, एक कल डे वन और आज डे टू था, अब या फिर आप यूँ कह सकते हैं पार्ट टू, ठीक है। तो आज डे टू था यानी कि दूसरा दिन था और दूसरे दिन भी हम लोग हंड्रेड Objective क्वेश्चन कंप्लीट किए, यानी कि टोटल दो सौ Objective क्वेश्चन यहाँ पर फाइनली कंप्लीट हो जाता है और बचा हुआ है सौ जो कि हम लोग डे थ्री यानी कि तीसरे दिन कंप्लीट करेंगे और उसके बाद से पूरा Objective ख़त्म। तो I hope आप लोगों को आज के इस वीडियो में जो कुछ भी समझाई और जितना भी Objective क्वेश्चन कराई ये आप लोगों को समझ में भी आया होगा।
और वीडियो अच्छा भी लगा होगा। तो अगर अच्छा लगा है वीडियो और जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई वो समझ में आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अभी तक आप लोगों ने शेयर नहीं किया है तो फटाफट शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोगों के रिश्तेदार हैं, कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं, चारों तरफ शेयर कर दें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।